नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ C.A. शालीनी सुमानी, आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग केस्टरी, यह वीडियो को पूरा देखेगा जिसके लिए, कहते हैं, अगर एक बार धनुष से छूट जाए बान और मुह से निकल जाए शब, तो उसे वापस नह ले सकते हैं, लेकिन अगर यह बयान आप से जबर्दस्ति लिया गया हो, GST डिपार्टमेंट द्वारा, सर्ज एंड सीजर के दोरान, और उसी के तहट आप से जबरन GST लायाबलेटी भी वसूल करी गई हो, तो क्या आप यह बयान को वापस ले सकते हैं, क्या आपने जो G GST लायाबलेटी रिलीस करी है, क्या उसका रिफंट क्लेम कर सकते हैं, चलिये देखते हैं, आज यह इंपोर्टेंट के स्टेडी में, यह के स्टेडी है, रिट पेटिशन नंबर 5192 अफ 2020, 10 भाई श्री नंदी धाल मिल्स, इंडिया प्राइवेट लिमिटेड वर्स सीनि इंटेलिजेंस ओफिसर अट मधरास हाई कोट, जिसका जज्जमेंट साथ अप्रेल 2021 को आया है, जो बहुत ही इंपोर्टेंट है, विच आ फेल्ट लाइक शेरिंग विध यू, फाक्त्स अप्राइवेट अप्टोबर 2019, दिवाली के समय, डिपार्टमेंट ने रेड किया श्री नंदी मील्स के यहाँ पे, जिनका बिजनेस है, मैनुफेक्ट्रिंग ओफ आटा, फ्लोर, ग्रेंज अन पल्स जो अगर नॉन ब्रैंडेड है, तो जी एस्ट में एक्जम्ट है, पाट, इफ इस आर ब्रैंडेड, जी एस्ट इस अप्लिकेबल, डिपार्टमेंट व टाक्स बनता है, और वो से रिलीज भी करेंगे, डिपार्टमेंट वालों ने पेमेंट की एक स्कीम बनाई, जिसके तहत, कुछ कुछ दिनों में, वन करोड की इंस्टॉल्मेंट के हिसाब से सेवन करोड डिपार्टमेंट को उन्हें भरना था, प्लस, एनी एडिशनल अम वस पेड इमेडिएटल ओन 22nd October 2019, और नेक्स इंस्टॉल्मेंट वस पेड ओन 30th October 2019, बट उसके पाथ जो हुआ, उससे के केस की दिशा पतल गई, नंदी मिल्स ने अपना बयान रिट्रेक्ट करा लिया, जिस उन्होंने कहा कि उन्होंने जो बयान दिया है वो अपनी इच् जिसके तहत उन्होंने वो बयान लिखा, क्योंकि उनका जो बिजनस है उसमें कोई ब्रांड यूस नहीं हो रही है, जो ब्रांड यूस हो भी रही है, लाइक शीवम, ट्रिशूल, नंदी, वो ब्रांड का ट्रेडमार्क रजिस्टर नहीं है, और अगर कभी हुआ भी तो ट्रेडमार्क के राइट्स कभी एक्सिसाइस नहीं करेंगे, अब डिपार्टमेंट का मानना है, सेक्शन 74.5, रेड विट सेक्शन 74.6, उसके तहत वो वसूल कर सकते हैं, हाला कि अगर हम ये सेक्शन रीड करें, ध्यान से, सेक्शन 74.5, रेड अलोंग विट सेक्शन 74.6 of CGST Act, ये कहता है, कि सबसे पहले opportunity of self-assessment और self-assertainment दी जाती है SSE को, जिसके तहत वो अपनी liability चेक करके पताते हैं, कि अभी तक उन्होंने कुछ गलती करी है, और अब वो liability खुद assess कर रहे हैं, मतलब खुद मान रहे हैं, कि उन्होंने गलती की दी थी, और अब वो सही assessment करके बाकी का भुकतान करने वाले हैं, ये इस section में तीन खास बात है, सबसे पहली बात ये, कि SSE अपनी गलती मानता है, और self-assessment करता है tax liability का, second point है, department के official उसकी जाज करेंगे, और अगर उन्हें वो कम लगेगा, तो वो liability खुद decide करेंगे, So second part is, that official examines this self-assessment, और उन्हें अगर वो गलत लगता है, तो third part is, वो सही liability को determine करके, का अनुमान लगा के, show cause notice रेस करेंगे, अब इस case में, जब यहां 2 करोट श्री नंदी मील्स भर चुके थे, फिर भी उन्हें summons आये जा रहे थे, जिसमें tax liability का determination तो नहीं था, But summons आ रहे थे, कुछ और चीज़े provide करने के लिए, कुछ invoices और further documents के लिए, जो बिलकुल कलत है, क्योंके high court का कहना है, कि ये तेन चीज़े होनी चाहिए, वो show cause notice issue करने से पहले, सबसे पहला, श्री नंदी मेल्स का accept करना, जो है ही नहीं, क्योंके उन्होंने अपना retraction ले लिया था बयान का, Second case, अगर उसे कम लगे, अगर वो department official को कम लगे, तो वो assess करे, Third case, show cause notice issue करे for balance liability, Now, in this case, since, वो tax liability जो थी, ना तो वो tax liability determined हुई है department वालों से, And secondly, ना तो, जो first point है, जहाँ self-assertainment, SSE जो liability खुद एक्सेप्ट कर रहा है, ना वो point valid है, that is also missing, So, the judgment was held in the favor of SSE, जिसके तहर, judge, court, Court ने department को, within four weeks, two crore की amounts refund करने को कहा है, Along with interest, and it provided much, much relief and remedy to Shri Nandi Meals, जो आज की situation में बहुत ही current, और relevant case study है, कि सिफ Nandi Meals के साथ ही नहीं, और पहले भी हो चुका है, Like, Dabar, Dabar India Limited, versus Strait of Uttar Pradesh, in the year 1990, तब भी ऐसा हुआ था, जो उनसे जबरें सर्च इन सीजर के दौरान पैसे भरवाये गए थे, टैक्स के रूप में उन्हें भी उसे बाद में रिफंट करना पड़ा था, सुप्रीम कोट के आदेश के दौरान, So, this is a very important case study, I thought like sharing with you. Thanks for watching the whole video, thank you and stay tuned.